Hello, good afternoon guys, कैसे हैं आप सब लोग? आशा है आप सब अच्छे होंगे।
गाइस, आज की वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि देखिए, सभी को अपना फ़ोन प्यारा होता है, लेकिन क्या होता है कि जब हमारे फ़ोन की Storage Full हो जाती है तो वो हमें बार-बार नोटिफिकेशन की वार्निंग आती रहती है। तो गाइस, एक ही मिनट में मैं आपको बताती हूँ इस वीडियो में आपको कि किस प्रकार अपने फ़ोन की स्टोरेज को खाली कर सकते हैं। तो गाइस, वीडियो को स्किप ना करते हुए आप इस वीडियो पर बने रहें, जिससे आप जल्द से जल्द सीख सकें कि फ़ोन के स्टोरेज को कैसे खाली करते हैं। सुनने के साथ साथ वीडियो रिकॉर्डिंग पे भी आप ध्यान रखें, जो मैंने आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगा रखा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन का लिंक आपको मिलता रहे। तो चलिए चलते हैं। तो गाइज़, मैंने बातों बातों में आपको दिखाया कि किस प्रकार से देखिए मेरी मेरे सामने आ, आपके सामने मेरे मोबाइल पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रही है। देख सकते हैं कि मैं किस प्रकार से अपने फ़ोन की स्टोरेज को एक मिनट के अंदर खाली कर रही हूँ। तो गाइज़, आपसे भी अनुरोध है कि आप स्टेप बाय स्टेप मेरे स्टेपों को फॉलो करते हुए आप भी अपने फ़ोन से स्टोरेज को खाली कर सकते हैं। तो चलिए हम सेटिंग को ओपन करेंगे, उसके बाद हम जो है स्टोरेज को ओपन करेंगे और उसके बाद उसमें कच्चे में जाएंगे। उसके बाद में उनको सब ऐप्स को अंदर से धीरे-धीरे करके डेटा को क्लियर करेंगे। आपके मोबाइल में कुछ पुरानी वीडियोज़ होती हैं, कुछ पुरानी ऐसी फाइल्स होती हैं जिनका कि आप यूज़ नहीं करते हैं और वो फिर भी पड़ी रहती हैं और वो फ़ोन की मेमोरी को स्टोर करती रहती हैं। तो इस प्रकार से हम उनको सबको वहाँ से धीरे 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 करके डिलीट करेंगे, क्लीन डेटा करेंगे और वहाँ से हम अपने सब अदर फाइल्स को भी वहाँ से हम डिलीट करेंगे। तो गाइस, उम्मीद करती हूँ आपको स्टोरेज क्लियर करना आ गया होगा। ये थी वीडियो। इस वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.